हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका gk with Azim YouTube channel में। दोस्तों अब जो हमारा जो टॉपिक है, एक होगा सवाल प्रश्न से, प्रश्न चैप्टर से, एक होंगे चैप्टर से सवाल और एक होंगे मिक्स। आज हम मिक्स वाला सवाल को देखते हैं और हमारा मकसद होगा कि कम से कम सवाल को कराकर ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी देना, यानी एक क्वेश्चन से कई जानकारियाँ निकालना। तो ये हमारा सीरीज़ होगा, मिक्स होगा। आज भौतिक है, इसी दिन होगा केमिस्ट्री होगा, किसी दिन होगा बायोलॉजी होगा, किसी दिन भूगोल या इतिहास, इस तरह के भी चैप्टर होंगे या समसामयिकी भी होंगे। तो ये चैप-, ये जो सीरीज़ चलेगी अब प्रैक्टिस सेट की तरह होगा ये, और चैप्टर वाइज भी होंगे, मापन से अलग, गति से अलग, इस तरह के चैप्टर वाइज भी सवाल होंगे। और Numerical वाला आगे वाली जो है video उनमें आएंगे और बचे हुए भी चैप्टर मैं आगे करा दूंगा। तो करते हैं अब। आज पहला ये है सीरीज़, और मैं क्यू एन ए बहुत कम ही कराया हूँ, इसलिए अब यही चलाएंगे और देखते हैं कि इससे हम लोग कितनी जानकारी मिलती है। तो पहला सवाल है, प्रक्षेप का पथ होता है। देखिए प्रक्षेप होता क्या है, प्रोजेक्टाइल कहते हैं। प्रक्षेप का मतलब किसी चीज़ को इस तरह सतह से फेंकना, किसी भी चीज़ को उसके सतह से फेंकना कहलाता है प्रक्षेप। प्रक्षेप का जो पथ होता है, इसमें दिया है कोई भी वक्र पथ, पथ, परवलय, वृत्त या सरल रेखा, वो, वो क्या होता है, परवलयकार होता है। किसी को भी अगर आप नीचे ऐसे बढ़ाएंगे तो वो परवलयकार मिलेगा, इसको भी बढ़ाएं परवलयकार ये मिलता है। प्रक्षेप का पथ, प्रक्षेप यानी कोई भी गेंद या ईंट या गोला दागा गया जिसका जो पथ होता है उसको कहते हैं प्रक्षेप का पथ। और वो, वो कैसा है होता है, वो परवलयकार होता है। तो इसका ऑप्शन जो होगा वो बी सही होगा। अगला सवाल है, किसी लोलक को यदि द्रव से भरे बर्तन में लटका दिया जाए तो लोलक पहले की तरह गतिमान रहेगा, लोलक थोड़ी देर बाद रुक जाएगा, लोलक काफी समय तक दोलन करता रहेगा, इनमें से कोई नहीं। लोलक थोड़ी देर बाद रुक जाएगा, इसका ऑप्शन बी सही है। लोलक क्या होगा, कुछ देर बाद ठहर जाएगा। अगर किसी द्रव में पानी है और लोलक को बांध के अगर उसमें डाला जाए तो घर्षण के कारण क्या होगा, पानी के घर्षण के कारण वो रुक ही जाएगा। जैसे हवा में वो कर रहा है गति, तो उसकी गति क्या होती है, धीरे धीरे ठहरती है। क्यों, हवा के घर्षण के कारण। और वहाँ पे क्या होगा ऐसा वो कि वहाँ पर आ, पानी के घर्षण के कारण वो जल्दी से रुकेगा। तो इसका ऑप्शन बी सही होगा। एक गेंद को क्षैतिज से किस कोण पर फेंके कि वह अधिकतम दूरी तय करे, प्रक्षेप वाला ही सवाल है, यानी किसी प्रक्षेप से किस कोण पे भे-, भेजा जाए। देखिए जब जब हम कोण का मान बढ़ा रहे हैं तो ये यहाँ पे गिरा, फिर कोण का मान थोड़ा कम किए तो यहाँ पे गिरा, फिर कोण का मान किए कम तो यहाँ पे गिरा, फिर कोण का मान यहाँ पे किए तो यहाँ पे गिरा, फिर कोण का मान अगर कम करेंगे तो यहाँ पे गिर जाएगा। तो किस पर हो, तो ये होना चाहिए 45 अंश पे। 45 अंश पे अगर किसी चीज़ को अंश पे फेंका जाएगा क्षैतिज से तो सबसे दूर जाकर गिरेगा। इसका ऑप्शन ए सही होगा। ठीक है, प्रक्षेप में घर्षण कार्य करता है गति के विपरीत दिशा में, गति की दिशा में। सी वाला ऑप्शन कभी गति की दिशा में तो कभी गति के विपरीत, इनमें से कोई नहीं, गति के विपरीत दिशा में। इसका ऑप्शन ए सही होगा। आंतों के रोग के निदान में निम्नलिखित में से किस किरण का उपयोग किया जाता है? एक्स किरण, बीटा किरण, अल्फा किरण या गामा किरण। देखिए आंतों के रोग की बात हो रही है तो आंतों के रोग में किसका होता है? देखिए इसमें तो ये जो ऑप्शन बी और सी और ये डी है, यानी बी और सी तो किरण है ही नहीं, कण है ये, एक्स किरण और गामा किरण, तो गामा किरण हानिकारक है, तो ये एक्स किरण इसका उत्तर होगा। इसमें होता क्या है कि बेरियम ऑक्साइड या बेरियम के धातु पिलाते हैं, आंत में उसके स्कैनिंग करते हैं, और फेफड़ों की जांच में भी एक्सरे का ही एक्सरे का ही इस्तेमाल होता है। एक्सरे का आविष्कार कौन कौन किए थे? विलियम रॉन्टजन किए थे। कौन किए थे? विलियम विलियम रॉन्टजन, रॉन्टजन ने किया था। और कब? अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में किया था एक्सरे का किरण। ठीक है, एक्सरे, ठीक, इसका इस्तेमाल एमआरआई, एक्सरे मशीन और इसमें भी होता है। अगला सवाल, परमाणु के नाभिक में निम्नलिखित में से कौन से कण होते हैं? परमाणु के नाभिक की बात हो रही है। देखिए सवाल को समझिए, परमाणु के नाभिक में कौन कौन से होते हैं? तो परमाणु का ये और नाभिक ये, बाहर क्या घूमते हैं? इलेक्ट्रॉन। नाभिक में कौन कौन से कण होते हैं? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो नाभिक के कण में कौन से होंगे? इसका ऑप्शन ए सही होगा, प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन। इसी को द्रव्यमान संख्या भी कहते हैं। अगर ये दोनों को जोड़ दिया जाए, P plus N को, यानी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के संख्याओं को जोड़ दिया जाए, तो इसको कहेंगे द्रव्यमान संख्या, द्रव्यमान संख्या कहते हैं। और क्योंकि नाभिक में ही संपूर्ण द्रव्यमान निहित होता है, रदरफोर्ड के नियम के अनुसार जो उन्होंने मॉडल दिया था। अगला सवाल, दोपहर 12 बजे किस दिशा में इंद्रधनुष दिखाई देगा?
देखिए <clears throat> इंद्रधनुष हमेशा सुबह को चाहे शाम को दिखेगा, दोपहर में नहीं, क्योंकि दोपहर में जब इंद्रधनुष बनेगा तो बादलों से छन के जो किरणें आएंगी, सातों रंग जो बिखरेंगे, वो ज़मीन पर बनेगा और वो हमें दिखेगा नहीं। इसलिए दोपहर के समय हमें इंद्रधनुष दिखता नहीं है, क्योंकि वो ज़मीन पर बनता है। हाँ, ऊंचाई पर अगर जाएं, उसे देखें जंगलों के कहीं चाहे ऐसी जगह पे, तो वो दिखेगा। इसलिए दोपहर के समय इंद्रधनुष दिखता नहीं है, बनता जरूर है लेकिन दिखाई नहीं देगा। इसका ऑप्शन डी सही होगा। दाढ़ी बनाने के लिए काम में लेते हैं दाढ़ी बनाने वाले अवतल दर्पण, समतल दर्पण, उत्तल दर्पण, इनमें से कोई नहीं। लेते हैं अवतल दर्पण। अवतल दर्पण लेते हैं और उस अवतल दर्पण को जान लीजिए फोकस और ध्रुव के बीच में कहीं रखते हैं, जिससे उसका प्रतिबिंब क्या है, जिससे उसका प्रतिबिंब दर्पण के पीछे वस्तु से बड़ा और आभासी और सीधा बनता है। ठीक, कहां पे रखेंगे? फोकस और ध्रुव के बीच, पोल के बीच में। ठीक है, सीधा बनेगा। इसका ऑप्शन जो है वो ए सही है, अवतल दर्पण। एक पिकोग्राम बराबर होता है दस पे माइनस बारह ग्राम। दस पे माइनस बारह को कहते हैं, देखिए मापन से भी मैं क्वेश्चन कराऊंगा, दस पे माइनस बारह को कहते हैं पीको, और दस पे माइनस नौ को कहते हैं नैनो, और दस पे माइनस छः को कहते हैं माइक्रो, दस पे माइनस दस को कहते हैं एंगस्ट्राम, और दस पे माइनस पंद्रह को कहते हैं फर्मी। ये दूरी के सबसे छोटे, तो ये छोटे हैं। अब इसमें ग्राम जोड़ देंगे, मीटर जोड़ देंगे तो छोटे हो जाएंगे, लेकिन ये इसमें केवल क्या दिया है आपको, पीको की बात कर रहा है, तो हम इसको लेंगे। फर्मी का जो होता है ये ग्राम में तो नहीं होता है इस्तेमाल, इसका जो इस्तेमाल होता है वो वो होता है इस्तेमाल दूरी नापने में उसको, ठीक है। तो ये तो नहीं है, लेकिन ये इनके ये दोनों इस्तेमाल होते हैं ग्राम में, यानी द्रव्यमान को मापने में। इसका ऑप्शन जो होगा वो सी सही होगा। लेकिन में से कौन कौन वैकल्पिक ऊर्जा का सबसे बड़ा संग्रह संग्रह संग्रहगार है? देखिए वैकल्पिक ऊर्जा है क्या? वे ऊर्जा जो परंपरागत ऊर्जा की जगह पर प्रयोग किए जा सकते हैं और विकल्प के तौर पर शुरू हुए हैं, जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जो भी हैं, सोलर लाइट ये सब हैं, सोलर एनर्जी के भी हैं, ज्वारीय ऊर्जा हो गया, भूकंपीय भूतापीय ऊर्जा है, ठीक है, या गोबर गैस, इस तरह की एनर्जी जो उनके जगह पे इस्तेमाल हो सकती उनको कहते हैं वैकल्पिक ऊर्जा स्रोत। देखिए इसमें से सब हैं, लेकिन सबसे बड़ा कौन सा होगा, वो है सौर ऊर्जा, क्योंकि पृथ्वी पर जो भी ज्वारीय ऊर्जा हो या जो कुछ भी है, ज़्यादातर ऊर्जा का स्रोत सूरज ही है। तो सूरज जो है ये इसका ऑप्शन होगा, ऑप्शन ए सही है। सूरज को ऊर्जा मिलती कहाँ से है? सूरज एक तारा है, बौना पीला तारा है, ठीक है, और इसको ऊर्जा मिलती है नाभिकीय संलयन द्वारा, और वो भी हाइड्रोजन के समस्थानिक ड्यू ड्यूटेरियम के जुड़ने द्वारा ये ऊर्जा बाहर आती है, ठीक है। अगला सवाल है, बिजली की खपत का बिल किसके मापन पर आधारित होता है? बिजली की जो खपत होती है वो जो हम लोग नापते हैं, वो हम लोग नापते हैं वाट पर, कि क्या वाट का है बल्ब, ठीक है, यानी हम लोग उसको जो नापते हैं वो वाटेज के आधार पर नापते हैं। लेकिन जो बिजली में जो एनर्जी मीटर होता है वो ऊर्जा के रूप में नापता है, यानी वाट घंटा में, ठीक है। रेडियोधर्मी पदार्थ उत्सर्जित करते हैं अल्फा कण, बीटा कण, गामा कण, उपयुक्त सभी, उपयुक्त सभी, ये तीनों करते हैं। इस पर गामा कण नहीं है, ठीक है, ये गामा किरण है, इसमें आप इसको जान लीजिए, अल्फा कण, बीटा कण और गामा किरण उत्सर्जित करते हैं। इन्हीं को बेकुरल रे भी कहा गया, तीनों को तीनों को मिलाकर। और इसका आविष्कार कौन किए थे रेडियो धर्मिता का? वो थे हेनरी बेकुरल। और रेडियो धर्मिता की एसआई जो है मात्रक है वो है क्यूरी, और सबसे छोटा जो है मात्रक वे है बेकुरल। बेकुरल इसका सबसे छोटा मात्रक और सबसे बड़ा क्यूरी, और क्यूरी एसआई मात्रक है। और रेडियो धर्मिता को मापने वाला जो है यंत्र उसका नाम है गाइगर मूलर काउंटर। क्या नाम है? गाइगर मूलर काउंटर, ठीक, आप इसे याद रखेंगे। एक माइक्रान बराबर होगा एक बटा में दस मिलीमीटर, एक बटा में सौ मिलीमीटर, एक बटा में एक हज़ार मिलीमीटर, एक बटा में दस हज़ार मिलीमीटर। इसे देखिए, ये क्वेश्चन है, ये ये इस तरह का सवाल आरआरबी में पूछता है, ठीक है। तो इसको देख लीजिए, एक माइक्रान बराबर होगा तो एक माइक्रान दस पे माइनस छः मीटर। अब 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 देखिए मिली में करना है चेंज, तो एक मिली दस पे माइनस तीन, अब भाग दे देंगे दस पे माइनस छः से, या कर दीजिए गुणा डायरेक्ट ही आप, तो दस पे माइनस तीन गुणे दस पे माइनस, तो दस पे क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा ये जाकर यहाँ पर, तो ये होगा दस पे माइनस तीन या एक बटा में हाँ तीन जीरो, ठीक, ये ऑप्शन सी सही होगा। श्यानता का एसआई मात्रक किसके तुल्य है? देखिए पॉइज एक एक बटा में दस गुना नहीं, इसका ऑप्शन बी सही होगा, पॉइज के बराबर। श्यानता का जो है मात्रक है पॉइज। और श्यानता है क्या? किसी भी द्रव यानी तरल फ्लूइड के बीच, उनके परतों के बीच लगने वाला घर्षण बल, इसे कहते हैं पॉइज। अगला सवाल, अभिकेंद्र बल सदैव कार्य करता है, परिणामी परिवर्ती किंतु दिशा अपरिवर्तित, केंद्र की ओर त्रिज्या के अनुदिश, केंद्र से दूर त्रिज्या के अनुदिश, इनमें से कोई नहीं। इसका ऑप्शन सही होगा बी, केंद्र की ओर त्रिज्या के अनुदिश, अपकेंद्र बल, अभिकेंद्र बल, ठीक है, केंद्र की तरफ जो लगे, और अपकेंद्र बल बाहर की तरफ, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, ठीक है। इसका ऑप्शन जो होगा वो ऑप्शन बी सही होगा। अगला सवाल है, क्रोनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। देखिए क्रोनोमीटर है क्या? देखिए क्रोनोमीटर एक तरह की घड़ी होती है जिनमें अक्षांश और देशांतर के हिसाब से समय को बताने वाला ये यंत्र है, और ये वहाँ पे होता है जहाँ पे वो वस्तु अपने लगातार देशांतर को बदल रही है, यानी समय अपनी स्थिति को बदल रही है, वहाँ पे होता है क्रोनोमीटर। जलयानों में, वायुयानों में, दूरदर्शी में, रेडियो में, ये अधिकतर जलयानों में इस्तेमाल होते हैं। क्यों? क्योंकि जलयानों में समय वहाँ जहाँ ठहरना होता है उस जगह पे, बंदरगाह पे समय ज्ञान होना चाहिए। ये यंत्र पुराना है, अब इसका इस्तेमाल नहीं होता है, तो इसका इस्तेमाल जनयानों में होता है, जल यानों में होता है और समय के लिए। इसको जान लीजिए, इसका ऑप्शन ए सही है। निम्न से कौन सा वाट के तुल्य नहीं है? तो देखिए वाट यानी वाट यानी यानी सामर्थ्य, सामर्थ्य बराबर कार्य बटा में समय, या W बराबर IV। इसका हो गया जूल प्रति सेकंड, इसका हो गया ampere, ampere into volt, volt. तो देखिए ए भी नहीं है, सम समतुल्य नहीं है, ठीक है, तो ए तो है, ठीक है, आपका सी भी सही है, ये भी होता है watt, ampere square into ohm, I square R, ये भी है, ठीक है, या इसको पी कह लें आप, डब्लू ना कहे इसको, इसको पी से दिखाएं, पावर, ये हो गया, ये भी हो गया, कौन सा नहीं है इसका, तो इसका ऑप्शन बी जो है वो गलत है, वो नहीं होगा, ऑप्शन बी वाला जो है इसमें सही माना जाएगा, ठीक है, तुल्य नहीं है, ऑप्शन बी है इसका।
तो ये जो फार्मूले हैं मैं ये सब पढ़ा चुका हूँ। अगर आप वीडियो नहीं देखे हैं तो आप विद्युत का, ऊर्जा का, सामर्थ्य का ये वीडियो जाके देखिए, आपको ये चीज़ें समझ में आ जाएंगी। प्रकाश विकिरणों की प्रकृति होती है तरंग के समान, कण के समान, तरंग एवं कण दोनों के समान, तरंग एवं कण किसी में से किसी के समान नहीं। तो होगा इसका ऑप्शन सी सही होगा, तरंग एवं कण दोनों के समान। इसके बारे में भी मैंने पढ़ाया है। और देखिए टेलीग्राम की जो बात है वो सारे ये क्वेश्चन आपको मैं टेलीग्राम पे प्रोवाइड करा दूंगा। टेलीग्राम पे मुझे खोजना है तो देखिए उसके ऊपर एक इस तरह का बना होता है, इस तरह का सर्च वाला, वहाँ आपको केवल ऐसे जीके, gk with azim इस तरह से डालना है बिना स्पेस दिए हुए, और आप वहाँ पे चले जाएंगे। वहाँ पे ये सब जाके आप डाउनलोड चाहे तो कर लें। इसको मैं टाइप करके आपको बहुत जल्दी ये सारे सवाल मैं प्रोवाइड करा दूंगा एक लिस्ट की तरह बिल्कुल। इसका जो ऑप्शन जो होगा वो सी, सी सही होगा, तरंग एवं कण दोनों के समान। ये मैं पढ़ा चुका हूँ, इसे भी सी वाला सही होगा। वर्षा की बूंद की गोल आकृति का कारण है द्रव का घनत्व, पृष्ठ तनाव, वायुमंडलीय दबाव, दाब या गुरुत्व। पृष्ठ तनाव के कारण चीजें क्या जाती हैं, गोल हो जाती हैं ये द्रव। अगला, कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाजा खोलकर, आप कमरे में रखे दरवाजे का दरवाजा खोलकर आपको इसको, आप इसको रेफ्रिजरेटर के तापमान तक ठंडा कर सकते हैं। आप, आप अंतः कमरे को थोड़ा गर्म कर सकते हैं। आप कमरे को न तो गर्म और न ही ठंडा कर सकते हैं। ये क्वेश्चन बदल बदल कर कई रूपों में कई बार आया हुआ है। ये वाला तो वही लाइन दे दिया है, लेकिन इस सवाल को जानिए। कमरे के अंदर रेफ्रिजरेटर को आप खोल कर चलाएंगे तो रेफ्रिजरेटर करता क्या है, अपने अंदर की गर्मी बाहर रेडिएटर जो पीछे इस तरह बने होते हैं जाली की तरह, उन्हीं को ये छोड़ता है और ठंडा होता है धीरे धीरे फ्रिज। तो फ्रिज के अंदर की गर्मी बाहर आती है, लेकिन जब उसका दरवाज़ा खोल देंगे तो इधर की गर्मी उधर वो करेगा। इस तरह से थ्योरिकल तौर पे तो तापमान नहीं बढ़ेगा, लेकिन, लेकिन इस क्रिया में कंप्रेसर में जो विद्युत इस्तेमाल हुआ है उसमें ऊष्मा में वो चीज़ चेंज होगी, तो रूम ठंडा नहीं होगा बल्कि गर्म ही होगा। क्यों? ऊष्मीय ह्रास यानी ऊर्जा के ह्रास यानी विद्युत ऊर्जा के ह्रास के कारण इधर का गर्मी इधर ला रहा है, लेकिन लाने में जो एनर्जी हो रही है खर्च वो ऊष्मा के तौर पे फैलेगी। तो इसका ऑप्शन जो है सी सही होगा। ये बहुत बार सवाल आया इसलिए मैंने इसको इसमें जोड़ लिया। इसको भी जाना जाएगा। ओजोन परत बनता है, ठीक है, ये अंटार्कटिका की वायुमंडलीय स्थिति, शनि ग्रह पर की गई एक आधुनिक खोज, पृथ्वी के सतह से लगभग 10 से 20 मीटर नीचे की परत में, पृथ्वी के सतह से लगभग 15 से 20 किलोमीटर ऊपर में वायुमंडलीय परत में। देखिए ओजोन परत जो ऑप्शन जो दिया हुआ है इसमें जो ऑप्शन जो होगा वो डी सही होगा, ठीक है। पर वास्तव में ओजोन परत जो होती है वो समताप मंडल में स्थित होती है। वायुमंडल वाला चैप्टर आप देखिए कंप्लीट है वो, इसी में ओजोन परत होती है। और इसकी ज़मीन से ऊंचाई अगर आप देखें तो ये 15 से 35 किमी होती है। तो इस, इस हिसाब से ये ऑप्शन जो होगा वो डी सही होगा, ओजोन परत। और ओजोन क्या है? मंडल नहीं है, ये परत है। और ओजोन का सूत्र है ओ थ्री। ये ऑक्सीजन का क्या है? अपर रूप है, अपर रूप जैसे हीरा कार्बन का है उसी तरह ये भी है। ये, ये है बैगनी, यह बैगनी रंग की गैस है, ये जहरीली गैस है, ग्रीन हाउस गैस है और इसकी महक सड़े हुए मछली की तरह आती है। और जीराक्स जो होती है मशीन, उससे ओजोन गैस बाहर निकलती है क्योंकि यह स्पार्क वाले स्थानों पर पैदा होता है। ओजोन परत समताप मंडल में स्थित है और यह ऑक्सीजन और यूवी, यूवी किरणों के मिलने से बनता है, लगातार बनता रहता है। ठीक, ओजोन परत की खोज जो किए थे उनका नाम था क्रिश्चियन फ्रेडरिक, और ओजोन क्षरण की जो खोज किए थे उनका नाम था फारमैन। और सबसे पहले ओजोन क्षरण जो खोजा गया था वो दक्षिणी ध्रुव पर खोजा गया था। और ओजोन दिवस जो होता है वो 16 सितंबर को मनाया जाता है, ओजोन। और मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है, मॉन्ट्रियल, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन परत को बचाने के लिए एक सम्मेलन किया गया था कनाडा में। तो इतने क्वेश्चन इस ओजोन परत से आते हैं, इसको भी जानिए। अगला सवाल है, तो इसका ऑप्शन डी सही होगा। अगला, पढ़ने में काम आने वाला शीशा किस प्रकार के लेंस से बना होता है? पढ़ने वाले जो होते हैं लेंस वो आवर्धित होते हैं, तो अवतल नहीं है, उत्तल, साधारण, ए या बी दोनों नहीं। इसका ऑप्शन बी सही होगा, उत्तल लेंस इस्तेमाल होते हैं बड़े वाले। ठीक है। अगला, निम्न से कौन सी राशि सदिश नहीं है? सदिश राशियां वे होती हैं जिनमें दिशा और परिमाण के साथ साथ वो सदिश योग नियम का पालन भी करती होंगी। तो विस्थापन है, वेग है, बल है, आयतन नहीं है इसमें।
इसका ऑप्शन डी सही होगा। त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र कौन सा है? ए बराबर v minus you बटा में टी, ए बराबर u plus V T, A बराबर v plus you बटा में टी, ए बराबर v plus you बटा में टी। तो ये इसका ऑप्शन जो होगा वो होगा संवे वेग परिवर्तन के दर को हम क्या कहेंगे? त्वरण। त्वरण क्या है कि ए बराबर v minus you बटा में टी। वेग परिवर्तन के दर को क्या कहते हैं हम? त्वरण कहते हैं। इसका ऑप्शन ए सही होगा, यानी समय के साथ वेग में कितना परिवर्तन हो रहा है वो दिखाता है त्वरण, एक्सेलरेशन। अगला सवाल, तो इसका ऑप्शन जो होगा वो ए सही है। निम्न से किस में ऋणात्मक आवेश होता है? एक्स किरण, अल्फा कण, बीटा कण या गामा किरण? तो देखिए बीटा कण जो होता है वो ऋणात्मक होता है और बीटा कण जो है ये धन प्लेट की तरफ मुड़ जाता है, और अगर ये किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ से निकलता है तो उसके क्रमांक में एक की वृद्धि होती है। इसे आप भूलेंगे नहीं। इससे संबंधित और भी सवाल मैं आगे कराऊंगा चैप्टर वाइज वाले में। तो इसका ऑप्शन सी सही होगा। जिस तत्व के परमाणु में दो प्रोटॉन, दो न्यूट्रॉन और दो दो इलेक्ट्रॉन, उस तत्व का द्रव्यमान क्या होगा? देखिए प्रोटॉन दो हैं और न्यूट्रॉन दो हैं, तो दोनों को आप जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा? चार हो जाएगा। इसका ऑप्शन बी सही है। किसी कमरे को ठंडा किया जा सकता है पानी के बहने से, संपीड़ित गैस को छोड़ने से, रसोई गैस से, ठोस को पिघलाने से। संपीड़ित गैस को छोड़ने से या संपीड़ित जल को भी छोड़ेंगे तभी भी वो कमरा ठंडा हो जाएगा। फ्रिज इसी तरह होता है ठंडा। जैसे आप मुंह से फूकते हैं, ये हवा क्या होती है? ठंडी, संपीड़ित होकर बाहर आ रही है, फैलता है अचानक निकल के, अगर वो फैल जाएगा तो हवा क्या हो जाएगी? ठंडी होती है। तो इसका ऑप्शन क्या है? बी सही है। प्रकाश में सात रंग होते हैं। रंगों को अलग करने का तरीका है। एक प्रिज्म से रंगों को अलग अलग किया जा सकता है, फिल्टर से रंगों को अलग अलग किया जा सकता है, पौधे के रंग को अलग किया जा सकता है, रंगों को अलग अलग नहीं किया जा सकता है। इसका ऑप्शन ए सही होगा। एक प्रिज्म से रंगों को अलग अलग किया जा सकता है, ए वाला सही होगा। अगला, लोलक की कालावधि निर्भर करता है। लोलक की कालावधि द्रव्यमान के ऊपर निर्भर करता है, लंबाई के ऊपर निर्भर करता है, समय के ऊपर निर्भर करता है, तापक्रम पर निर्भर करता है, लंबाई पर। क्योंकि हम लोगों को पता है कि T बराबर two pi under root L by G, तो केवल यह लंबाई और गुरुत्वीय त्वरण पर निर्भर करता है। लंबाई लंबाई बढ़ेगा, आवर्तकाल घट बढ़ जाएगा। लंबाई बढ़ा तो आवर्तकाल बढ़ेगा, घट गया तो घट जाएगा। लेज़र का विस्तारित रूप क्या है? तो ये है, देखिए, ला एम्पलीफिकेशन ऑफ स्टिमुलेटेड मशीन नहीं, light amplification by stimulated emission of radiation, यही है। इसका ऑप्शन जो है वो बी सही है लेज़र का, बाकी इनमें से नहीं है। अगला, प्रकाश की गति किस किसके बीच बीच से जाते हुए न्यूनतम होगी? यानी प्रकाश किस में उसकी गति सबसे कम होगी? कांच, निर्वात, जल एवं वायु। वायु में तो कम होगी, लेकिन निर्वात में सबसे अधिक, उसके बाद वायु, उसके बाद कांच, जल, उसके बाद कांच। कांच में सबसे कम होगी, सघनता बढ़ेगी और इसकी स्पीड कम हो जाएगी। तो इसका ऑप्शन है ए। तो ये मैं कुछ क्वेश्चन को लिया हूँ शुरुआती तौर पे, और इस तरह से मैं ज़्यादातर धीरे धीरे उसी तरह का सवाल लूँगा जिससे ज़्यादातर सवाल सही हों। तो मैं कोशिश करूँगा कि भौतिक के कुछ, रसायन के, भूगोल के, इस तरह के सारे सवालों को मैं करा दूँ, और चैप्टर वाइज जो पढ़ा रहा हूँ वो पढ़ाऊँगा ही, आंकिक चलेगा ही, और चैप्टर वाइज क्वेश्चन भी कराऊंगा। तो वीडियो ये आपको कैसा लगे कमेंट में कहिएगा, अगर अच्छा लगा तो इसे लाइक करिए, और अगर चैनल पर नए हैं तो इसे करिएगा सब्सक्राइब। मिलते हैं फिर हम अगले एक video में, तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद।